नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes में। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे शिक्षा मनोविज्ञान के बुद्धि टॉपिक से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न है और एग्जामों के अंदर जिस प्रकार से बुद्धि से संबंधित प्रश्न आते हैं वो प्रश्न आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे। दोस्तों, ये वीडियो है जो आपके सभी शिक्षक भर्तियों के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, चाहे केंद्र सरकार की हो या किसी भी राज्य सरकार की हो, सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये वीडियो। तो आप अंत तक इन क्वेश्चनों को जरूर देखें और पसंद आए तो दोस्तों लाइक और शेयर जरूर कर देना, और पहली बार अगर चैनल पर आते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो। दोस्तों चलते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है दोस्तों, कमेंट आपको करना है, हर एक क्वेश्चन का आपको कमेंट करके आंसर जरूर बताना है। पहला क्वेश्चन है, भावात्मक विचारों के अनुरूप चिंतन क्रिया ही व्यक्ति की बुद्धि कहलाती है। यह कथन है, एक परिभाषा है ये दोस्तों कि भावात्मक विचारों के अनुरूप चिंतन क्रिया ही व्यक्ति की बुद्धि कहलाती है। यह किसका कथन है दोस्तों? वुडकर वुडवर्थ का है, बंकिंगम का है, एल एम टर्मन का है, अल्फ्रेड बिनेट का है। तो आप जल्दी से कमेंट करके बता दें, आपको हर क्वेश्चन में इतना पर्याप्त समय दिया जाएगा जिसके अंदर आप राइट आंसर है जो कमेंट कर सको दोस्तों। तो सही आंसर जो रहेगा पहले क्वेश्चन का वो रहेगा ऑप्शन है दोस्तों आपका यहां पर किसका है दोस्तों? एल एम टर्मन का। तो आपको नाम याद रखना है टर्मन। भावात्मक विचारों के अनुरूप चिंतन क्रिया ही व्यक्ति की बुद्धि कहलाती है, यह किसका है? टर्मन का कथन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दो दोस्तों, दो नंबर क्वेश्चन है बुद्धि है। अब आपको चार यहां पर दिए गए हैं दोस्तों कथन, इन कथनों के आधार पर आपको इन कूट में से सही कूट का चयन करना है। पहला है आपका पर्यावरण के साथ अनुकूल अनुकूलन एवं समायोजन की क्षमता है, दूसरा है सीखने की योग्यता है, तीसरा है अमूर्त चिंतन है और चौथा है समस्या समाधान की योग्यता है। तो इनमें से बुद्धि को सही परिभाषित कौन-कौन से कथन कर रहे हैं वो आपको बताना है। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, चार ऑप्शन है आपके ए बी सी डी, इनमें से सही ऑप्शन कौन सा रहेगा दोस्तों? बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका ऑप्शन नंबर ब, दो नंबर ऑप्शन या ब ऑप्शन है जो सही रहेगा। एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर, ये सभी बुद्धि से संबंधित कथन है दोस्तों। चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तीन, तीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, गैरेट के अनुसार बुद्धि के प्रकार है मूर्त बुद्धि, अमूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि, उपरोक्त सभी। तो जल्दी से 10 सेकंड के अंदर आप कमेंट करके बताओ कि इनमें से गैरेट के अनुसार बुद्धि का प्रकार कौन सा है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन चल रहा है और एक सभी साथियों से निवेदन करना चाहता हूं, चाहे आप फेसबुक पे हो चाहे यूट्यूब पे हो, तो दोस्तों जो फेसबुक पे साथी लाइव देख रहे हैं वो वीडियो को वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऊपर देखिए वीडियो के ऊपर आपको लिंक मिल जाएगी यूट्यूब की, तो फेसबुक मित्र उस लिंक से यूट्यूब पे आइए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। दूसरी बात, जो साथी यूट्यूब पे देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें एक बार सभी मित्र। तो तीन number question right answer option the उपरोक्त सभी रहेगा दोस्तों यहां पर। तो गैरेट के अनुसार मूर्त बुद्धि, अमूर्त बुद्धि और सामाजिक बुद्धि ये क्या है, बुद्धि के प्रकार है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार की ओर। चार नंबर क्वेश्चन और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जर्मन मनोवैज्ञानिक स्टर्न ने बुद्धि लब्धि के संप्रदाय का विकास कब किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन है जो बहुत बार पूछा जाता है दोस्तों। 1913 में किया, 1912 में किया, 1911 में किया या 1910 में किया? तो बात किसकी हो रही है? स्टर्न ने जो बुद्धि लब्धि का संप्रदाय का विकास किया था वो कब किया था? तो जल्दी से कमेंट करके बता दो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम अगर पुराने एग्जाम क्वेश्चन आप पढ़ते हो तो आपको ये क्वेश्चन जरूर मिलेगा दोस्तों। बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका ऑप्शन बी यहाँ पर। कब किया था? 1912 के अंदर किया था दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पांच की ओर। क्वेश्चन नंबर पांच है दोस्तों, 120 से 130 बुद्धि लब्धि वाले लोग होते हैं, प्रतिभावान होते हैं, उत्तम होते हैं, अति उत्तम होते हैं या औसत से ऊपर होते हैं। जल्दी से कमेंट करके बताओ। 120 से 130 के मध्य जिनकी बुद्धि लब्धि होती है वह लोग होते हैं। जल्दी से कमेंट करो और जिन मित्रों ने वीडियो को लाइक नहीं किया वो लाइक कर लो और शेयर नहीं किया तो एक बार अपने मित्रों के पास शेयर जरूर कर देना। और फेसबुक वाले मित्र भी वीडियो को शेयर जरूर करो सभी मित्र, एक बार एजुकेशन ग्रुपों के अंदर आप शेयर कर दो सभी मित्र। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी यहाँ पे दोस्तों आपका कि 120 से 130 बुद्धि लब्धि वाले लोग हैं, जो बुद्धि लब्धि वाले लोग होते हैं वो उत्तम लोग होते हैं दोस्तों, उत्तम बुद्धि वाले लोग होते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छह की ओर। छह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों। बुद्धि परीक्षण हेतु बिने साइमन द्वारा प्रथम बार निर्मित 1905 में किया था। बिने साइमन मापनी में कुल कितने प्रश्नों का निर्माण किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। 30 प्रश्नों का, 10 प्रश्नों का, 40 प्रश्नों का या चौपन प्रश्नों का? जल्दी से 10 सेकंड में अपना राइट आंसर कमेंट करके बताइए।
अगर बीने साइमन परीक्षण आपने पढ़ा है तो इस क्वेश्चन का आपको आंसर बहुत अच्छी तरह पता होगा दोस्तों। सही है दोस्तों आपका ऑप्शन ए सही रहेगा यहाँ पर 30। तो कुल कितने परीक्षण थे जो 1905 में बीने साइमन मापनी बनाई गई थी उसके अंदर 30 परसेंट थे दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। आ गया सात नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पे। इंद्रिय ज्ञान द्वारा बुद्धि की व्याख्या सर्वप्रथम अठारह में किसने की थी? बात किसकी हो रही है? इंद्रिय ज्ञान द्वारा। तो किसने की थी इंद्रिय ज्ञान द्वारा बुद्धि की व्याख्या? अल्फ्रेड बीने ने, थियोड्राइन साइमन ने, विलियम वुंट ने, स्पीयरमैन ने। सात नंबर क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बताइए, आंसर बताना सभी साथियों का। और जो भी लाइव देख रहे हैं वो कमेंट जरूर करते रहे दोस्तों, चाहे वीडियो को लाइक शेयर मत करो लेकिन कमेंट जरूर करो, इससे कम से कम आपका तो फायदा होगा दोस्तों, आपकी तो तैयारी होगी। तो कमेंट करो हर एक क्वेश्चन का। सही आंसर रहेगा आपका विलियम वुंट दोस्तों, ऑप्शन सही यहां पर सही रहेगा। तो इंद्रिय ज्ञान द्वारा बुद्धि की व्याख्या सर्वप्रथम किसने की थी? विलियम वुंट ने। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, वास्तविक आयु सॉरी बिने साइमन स्केल से ज्ञात की जाती है। क्या ज्ञात की जाती है दोस्तों? वास्तविक आयु ज्ञात की जाती है, मानसिक आयु ज्ञात की जाती है, शैक्षिक आयु ज्ञात की जाती है, उक्त में से कोई नहीं। तो जल्दी से बताओ दोस्तों, बिने साइमन स्केल से क्या ज्ञात की जाती है? तो सभी को पता है दोस्तों, इसका तो ऑप्शन ब है जो आपका सही रहेगा, मानसिक आयु, मेंटल एज है, उसका पता किया जाता है बिने साइमन स्केल के द्वारा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ष 1905 में बुद्धि परीक्षण हेतु निर्मित बिने साइमन स्केल में प्रश्नों का क्रम रखा गया था। किस प्रकार से था उन प्रश्नों का क्रम दोस्तों, जो 30 प्रश्न लिए गए थे उनका क्रम। ऑप्शन है कठिन से सरल की ओर, सरल से कठिन की ओर, अज्ञात से ज्ञात की ओर, मिश्रित क्रम में। तो जल्दी से बता दो दोस्तों, बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। तो 1905 में जो बुद्धि परीक्षण हेतु निर्मित की गई थी बिने साइमन स्केल, बिने साइमन स्केल, उसके अंदर जो प्रश्न थे उनका क्रम था सरल से कठिन की ओर दोस्तों। आपका ऑप्शन ब है जो यहां पर क्या रहेगा, सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 10 आपकी स्क्रीन पे है। बुद्धि के एक तत्व सिद्धांत के प्रतिपादक है। और दोस्तों जो ये बुद्धि के एक तत्व है, द्वितत्व है, त्रितत्व है, ये सिद्धांत है ना, इनमें से क्वेश्चन जरूर आता है एग्जामों के अंदर, तो रट लेना दोस्तों, तीनों से क्वेश्चन आ जाएगा ये। पहला बताइए कि बुद्धि के एक तत्व का जो सिद्धांत है उसके प्रतिपादक कौन है? William Cox, William Stern, बिने साइमन, स्पीयरमैन। कौन है दोस्तों? जल्दी से बताओ। बुद्धि के एक तत्व सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो कौन है दोस्तों? विलियम स्टर्न है। आपका ब ऑप्शन यहां पर क्या रहेगा? सही रहेगा। चलते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से बताओ दोस्तों। प्रोफेसर गिलफोर्ड ने, गिलफोर्ड के बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत का अन्य नाम है। त्रिआयामी सिद्धांत गिलफोर्ड ने दिया था, उसको अन्य किस नाम से हम जानते हैं? प्रतिदर्शी सिद्धांत, एक तत्व सिद्धांत, त्रिखंड सिद्धांत, बुद्धि संरचना सिद्धांत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और ऐसे ही क्वेश्चन आपको पढ़ना है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो। और जो फेसबुक वाले साथी है वो देखिए, वीडियो के ऊपर आपको चैनल की लिंक मिल जाएगी, तो वहां से जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लो दोस्तों। और पसंद आ रहे हैं तो लाइक और शेयर हमारे लिए जरूर करें दोस्तों। तो जो गिलफोर्ड के बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत है उसका अन्य नाम क्या है दोस्तों? बुद्धि संरचना सिद्धांत। ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो क्या है कि एग्जाम के समय हमें कुछ कंफ्यूज कर देते हैं। यहां पर करीब करीब साथी है वो सोचते थ्री त्रिखंड सिद्धांत भी हो सकता है, लेकिन याद रखना है त्रिआयामी सिद्धांत का अन्य नाम है बुद्धि संरचना सिद्धांत। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन है, किसने कहा कि बुद्धि सीखने की योग्यता है? किसने कहा था? विलियम स्टर्न ने, विलियम मैकडूगल ने, रेक्स नाइट ने या बंकिंघम ने? तो किसने कहा था बुद्धि सीखने की योग्यता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करके बताओ बारह नंबर क्वेश्चन का दोस्तों। तो बुद्धि सीखने की योग्यता है यह कहा था बंकिंघम ने दोस्तों। ऑप्शन द है जो आपका यहां पर क्या रहेगा? सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। तेरह नंबर का क्वेश्चन है, एक बालक जिसकी बुद्धि लब्धि, जो बुद्धि लब्धि या जिसका आईक्यू है वो कितना है? पचासी है, उसे किस वर्ग में रखेंगे? मूर्ख वर्ग में, अल्प बुद्धि में, मंद बुद्धि में, औसत बुद्धि में? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से कमेंट करके बता दो दोस्तों। बुद्धि लब्धि कितनी है उसकी? पचासी है दोस्तों। बहुत अच्छा दोस्तों, किसमें रखेंगे? मंद बुद्धि में। आपका ऑप्शन सही है जो यहां पे सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। चौदह नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन बुद्धि को समायोजन की योग्यता मानता है? समायोजन की योग्यता कौन मानता है? William Stern, Terman, William McDougall, Spearman. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चौदह नंबर क्वेश्चन। तो जल्दी से राइट आंसर कमेंट करो और साथ में जिन मित्रों ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो ये काम आप जरूर करें दोस्तों। अपने चैनल के लिए अपने आप का चैनल समझे और शेयर जरूर करें दोस्तों। तो चौदह नंबर का राइट आंसर रहेगा विलियम स्टर्न ने कहा था।
बुद्धि को समायोजन की योग्यता किससे, कौन मानता है? विलियम स्टर्न दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, प्रतिदर्श सिद्धांत के प्रवर्तक है कौन है? Cyril Burt, Thomson, Thurstone, Thorndike. Important question है दोस्तों। प्रतिदर्श सिद्धांत है उसके प्रवर्तक कौन है दोस्तों? तो कौन है? थॉमसन। ऑप्शन बी आपका यहां पे क्या रहेगा? सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। सोलह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, किस मनोवैज्ञानिक ने बिने साइमन के परीक्षण स्केल को स्टैनफोर्ड बिने स्केल में रूपांतरित किया? किस मनोवैज्ञानिक ने बिने साइमन के परीक्षण स्केल को स्टैनफोर्ड बिने स्केल में रूपांतरित किया था? टर्मन ने, विलियम स्टर्न ने, दोनों ने, कोई नहीं। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर। बिने साइमन के परीक्षण स्केल को स्टैनफोर्ड बिने स्केल के रूप में रूपांतरित किया था टर्मन ने। ऑप्शन ए है जो आपका यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, जालोटा ने परीक्षण दिया, किसका दिया? रुचि परीक्षण, सामूहिक बुद्धि परीक्षण, व्यक्तित्व परीक्षण, योग्यता परीक्षण। बहुत बार पूछा गया है, सत्रह नंबर क्वेश्चन तो आपको दिखाई दे रहा है जालोटा परीक्षण, तो ये बहुत बार पूछा गया है, इससे संबंधित याद रखना है दोस्तों। जालोटा ने परीक्षण दिया था सामूहिक बुद्धि परीक्षण दोस्तों। ऑप्शन ब है जो आपका यहाँ पे सही रहेगा, बी ऑप्शन सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। अठारह नंबर क्वेश्चन है आपका दोस्तों, निम्नलिखित कथनों में से कौन निष्पादन परीक्षण का सही वर्णन कर रहा है? जो निष्पादन परीक्षण होता है उसका सही वर्णन कौन सा कथन कर रहा है? ऑप्शन है आपके दोस्तों, ये एक गति परीक्षण है, ये एक शक्ति परीक्षण है, इसमें भाषा का प्रयोग नीत नहीं होता है, ये एक विशेष योग्यता परीक्षण है। तो निष्पादन परीक्षण का सही वर्णन करता है कौन करता है दोस्तों? इसमें भाषा का प्रयोग नहीं होता है, मात्र यही है जो निष्पादन परीक्षण का सही वर्णन कर रहा है दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बुद्धि के समूह कारक सिद्धांत के प्रणेता या प्रवर्तक है। समूह कारक सिद्धांत के थोरनडाइक है, थर्स्टन है, स्पीयरमैन है, थॉमसन है। जल्दी से कमेंट करके बताओ, दस सेकंड के अंदर हमें आपको कमेंट करना है। समूह कारक सिद्धांत बहुत अच्छा सिद्धांत है और पूछा भी जाता है इससे प्रश्न। तो बताओ जल्दी से, समूह कारक सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो कौन है दोस्तों समूह कारक सिद्धांत के? थर्स्टन। ऑप्शन बी आपका यहां पे क्या रहेगा दोस्तों? सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। 20 नंबर का क्वेश्चन है, बुद्धि के त्रिआयामीय सिद्धांत के प्रवर्तक है। मेरिल है, गिलफोर्ड है, थर्स्टन है, स्किनर है। त्रिआयामी सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। जल्दी से 10 सेकंड में अपना राइट आंसर कमेंट कर दें दोस्तों। और जिन मित्रों ने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है वो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और जो भी साथी फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं उनसे भी कहना चाहता हूं कि वीडियो के ऊपर आपको लिंक मिल जाएगी चैनल की, जाइए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। यूट्यूब पे आप सभी का स्वागत करता हूं। वैसे में चलते हैं इस क्वेश्चन के आंसर की ओर। तो बी ऑप्शन सही रहेगा यहां पे, गिलफोर्ड। त्रिआयामी सिद्धांत के प्रवर्तक गिलफोर्ड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। 21 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन है, लड़के अधिक बुद्धिमान होते हैं, लड़कियां अधिक बुद्धिमान होती है, बुद्धि का लिंग के साथ संबंध नहीं होता है, सामान्य सामान्यतः लड़के लड़कियों से अधिक बुद्धिमान होते हैं। तो इनमें से कौन सा कथन है जो सत्य है आपको बताना है दोस्तों। बहुत अच्छा, सही है दोस्तों आपकी सोच भी, बुद्धि का लिंग के साथ संबंध नहीं होता है। ऑप्शन सी है जो आपका यहां पे क्या रहेगा, सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। 22 नंबर क्वेश्चन है, यदि एक बच्चे की मानसिक उम्र 5 वर्ष है, बुद्धि लब्धि है उसकी 5 वर्ष, तथा वास्तविक उम्र कितनी है उसकी 4 वर्ष, तो उस बच्चे की बुद्धि लब्धि आईक्यू होगी 125, 80, 120, 100। तो 22 नंबर क्वेश्चन जल्दी से कमेंट करके बता दो दोस्तों। बहुत अच्छा दोस्तों, तो दोस्तों बुद्धि लब्धि आपको यहां पे निकालनी है। मानसिक आयु आपके सामने है, मानसिक आयु आपको कितनी दी है, 5 वर्ष। तो मानसिक आयु बट्टा वास्तविक आयु इंटू सौ, ये कि, किसका सूत्र होता है, बुद्धि लब्धि का। 4 से 25 बार, चार इंटू पांच एक सौ पच्चीस, तो कितनी होगी बुद्धि लब्धि, 125। ए ऑप्शन आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। 23 नंबर क्वेश्चन है, बच्चे की बुद्धि लब्धि 90 से 110 के मध्य है, वह है। आपकी बुद्धि लब्धि अगर 90 से 110 के मध्य है तो आप किस प्रकार के हैं? सामान्य बुद्धि सामान्य बुद्धि, प्रखर बुद्धि, उत्कृष्ट बुद्धि, प्रतिभाशाली बुद्धि। बताइए दोस्तों, बुद्धि लब्धि कितनी है आपकी? 90 से 110 के मध्य है। बहुत अच्छा दोस्तों, यह सामान्य बुद्धि होती है दोस्तों। कौन सी बुद्धि होती है? सामान्य बुद्धि। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। 24 नंबर क्वेश्चन है, बुद्धि का प्रथम वाचिक सामूहिक परीक्षण है। आर्मी अल्फा परीक्षण, आर्मी बीटा परीक्षण, आर्मी जनरल क्लासिफिकेशन टेस्ट, बिने साइमन परीक्षण। तो बुद्धि का जो प्रथम वाचिक सामूहिक परीक्षण है वो कौन सा है दोस्तों? जल्दी से कमेंट कर दो 24 नंबर क्वेश्चन का। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है 24 नंबर। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा दोस्तों आपका, आर्मी अल्फा परीक्षण दोस्तों। चलते हैं 25 नंबर क्वेश्चन की ओर। 25 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, एक छात्र 8 वर्ष का है, उसकी मानसिक आयु 12 वर्ष को है, तो उसकी बुद्धि लब्धि होगी 120 होगी, 75 होगी, पंच सॉरी 90 होगी, 150 होगी। बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कैसे निकाले? तो दोस्तों बुद्धि लब्धि निकालने का सूत्र होता है, एक बार फिर सभी साथी इसको ध्यान से देख ले, क्योंकि एग्जामों के अंदर बुद्धि लब्धि निकालने से संबंधित या तो सूत्र पूछा जाता है या क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यह होता है दोस्तों आईक्यू आपको निकालनी है तो मानसिक आयु क्या होता है? मानसिक आयु बट्टा वास्तविक आयु इंटू सौ, यह सूत्र होता है। अब यहां पे मान रख लेते हैं, मानसिक आयु कितनी दी है 12, वास्तविक आयु दी है 8 इंटू सौ। अब दोस्तों अगर यहां पर हम 4 से इसको कट करेंगे 3 बार, 4 से इसको कट करेंगे 2 बार, 2 से ये 50 बार, 50 को अगर हम 3 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा 150, और ये आईक्यू होगी आपकी। ऑप्शन डी है जो यहां पर सही रहेगा। तो दोस्तों ये सूत्र और इसको निकालने का तरीका आप जरूर याद कर लें, क्योंकि एक क्वेश्चन की बात है यहां पे। चलते हैं 26 नंबर क्वेश्चन की ओर। 26 नंबर का क्वेश्चन है, बुद्धि का पदानुक्रमिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? फ्राइड ने, मेरिल ने, कोहलर ने, बर्ट वेबबर्नर ने। बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 26 नंबर। अब आपका राइट आंसर है जो जल्दी से कमेंट करके बता दो दोस्तों, मात्र 10 सेकंड में आंसर करना है दोस्तों।
बहुत अच्छा, सही है दोस्तों। तो बुद्धि का जो पदानुक्रमी का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? बर्ट व बर्नर ने। ऑप्शन डी सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और पूछा जाता है बार बार दोस्तों ये क्वेश्चन। जीरो से 25 बुद्धि लब्धि को कहते हैं मूर्ख बालक, जड़ बालक, पिछड़े बालक, मंद बुद्धि बालक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आज ही बोल रहा हूं, सीटेट की एग्जाम होने वाली है, राज्यों के अंदर टेट एग्जाम होने वाली है, तो दोस्तों ध्यान से इस क्वेश्चन को देख लो। 27 नंबर क्वेश्चन, अगर बुद्धि लब्धि जीरो से 25 है तो उस बालक को जड़ बालक बोलेंगे दोस्तों। ऑप्शन बी सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। 28 नंबर क्वेश्चन है, गिलफोर्ड के बुद्धि संबंधी मॉडल में कुल कोष्ठ या कुल खाने कितने? जो गिलफोर्ड ने बुद्धि संबंधी मॉडल दिया था उसके अंदर कुल खाने कितने? ऑप्शन है तीन है, साठ है, अस्सी है, एक सौ बीस है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से कमेंट करके बताओ दोस्तों। और वैसे हमारे तो हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहते हैं, और जिन साथियों जो साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनसे पूछ लो, उन्होंने अगर एग्जाम दिए हैं तो वो बता देंगे आपको कि कितने क्वेश्चन डिटो आ रहे हैं एग्जामों के अंदर। तो ध्यान से देखिए और अपने जो भी मित्र है, भाई बहन है, उनको भी चैनल पर आने को बोलिए, उनको लिंक शेयर कीजिए, ऑटोमेटिक आएंगे, देखेंगे, एक वीडियो, दो वीडियो, तीन वीडियो देखेंगे तो उन्हें भी पता चल जाएगा कि फायदा किसमें है। और जो फेसबुक पे साथी वीडियो देख रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, और चैनल की लिंक है जो आपको वीडियो के ऊपर मिल जाएगी। यहां पे 28 में आपका 120 है जो सही रहेगा। जो गिलफोर्ड के बुद्धि संबंधी मॉडल है उसके अंदर कुल खाने 120 है दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। 29 नंबर क्वेश्चन है, जब एक समय में एक से अधिक व्यक्तियों की परीक्षा ली जाए तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण, सामूहिक बुद्धि परीक्षण, साक्षात्कार, उपरोक्त में से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करके बताओ 29 नंबर क्वेश्चन का दोस्तों। तो दोस्तों सामने दिखाई दे रहा है, नाम से स्पष्ट है ये क्वेश्चन, तो एक से अधिक तो समूह हो गया, तो क्या हो जाएगा? सामूहिक बुद्धि परीक्षण। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की ओर। आ गया है 30 नंबर क्वेश्चन भी हमारी स्क्रीन पे। क्वेश्चन है, किस युक्ति में व्यक्ति या बालक की स्वयं की राय अथवा उसके द्वारा अपने विषय में कहे गए कथन अधिक महत्व रखते हैं? प्रे-, प्रेक्षेपी युक्ति, व्यक्तिनिष्ठ युक्ति, वस्तुनिष्ठ युक्ति, कोई नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से 10 सेकंड में अपना राइट आंसर है जो नीचे कमेंट कर दो दोस्तों। किस युक्ति में व्यक्ति या बालक की स्वयं की राय अथवा उसके द्वारा अपने विषय में कहे गए कथन अधिक महत्व रखते हैं? बहुत अच्छा दोस्तों, व्यक्तिनिष्ठ युक्ति में ऑप्शन बी आपका यहां पे सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 31 की ओर।
इकतीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बुद्धि का स्थूल, अमूर्त एवं सामाजिक तीन प्रकारों में किसने वर्गीकृत किया? जो बुद्धि है उसको स्थूल, अमूर्त, सामाजिक तीन प्रकारों में किसने वर्गीकृत किया था? टर्मन ने, स्टर्न ने, थोरनडाइक ने, गिलफोर्ड ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी साथी 10 सेकंड में अपना राइट आंसर कमेंट कर दें। इकतीस नंबर क्वेश्चन चल रहा है दोस्तों, लगभग 45 क्वेश्चन रहेंगे तो 15 क्वेश्चन अभी शेष है। और दोस्तों जो वीडियो पे है वो जोड़ने का प्रयास करो, हटके मत जाओ दोस्तों। ऐसे क्वेश्चन है जो एग्जाम में जरूर मिलेंगे। आपके 10 सेकंड का समय लूंगा लेकिन कुछ ना कुछ जरूर देकर जाऊंगा दोस्तों। तो सही आंसर रहेगा 31 नंबर का ऑप्शन नंबर 3 थोरनडाइक। तो बुद्धि है उसको स्थूल, अमूर्त और सामाजिक तीन प्रकारों में थोरनडाइक ने वर्गीकृत किया था। चलते हैं 32 नंबर क्वेश्चन की ओर। 32 नंबर क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पे। यूनेस्को द्वारा हीन बुद्धि बालकों की बुद्धि लब्धि कितनी बताई है? 0 से 19, 20 से 30, 0 से 7, 0 से 12। तो हीन बुद्धि बालक है उनकी यूनेस्को ने बुद्धि लब्धि कितनी बताई है दोस्तों? तो कितनी बताई है दोस्तों? 0 से 19 बताइए। आपका ऑप्शन ए है जो यहां पे क्या रहेगा, सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की ओर। 33 नंबर क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण का प्रारंभ हुआ कहां से? 1912 से, 1922 से, 1931 से, 1950 से। बुद्धि परीक्षण का प्रारंभ हुआ था भारत में। बुद्धि परीक्षण कब प्रारंभ हुआ था सर्वप्रथम भारत के अंदर? जल्दी से 33 नंबर क्वेश्चन का कमेंट करके बता दो दोस्तों। बहुत अच्छा दोस्तों, सही है, 1922 में। 1922 के अंदर ही भारत के अंदर बुद्धि परीक्षण शुरू हो गया था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की ओर। 34 नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक बालक की आयु 12 वर्ष है, बिन्ने का बुद्धि परीक्षण करने पर वह 15 वर्ष के सामान्य बालक के समान अंक प्राप्त कर सका। उसकी सही बुद्धि लब्धि निम्न में से किस विकल्प में दी गई है? 112, 80, 125, 100। यहां पे 112 है दोस्तों, दशमलव नहीं है तो 112 याद रखना है। तो कमेंट कर दो क्वेश्चन नंबर 34 का। अब दोस्तों मैं बता दूं, वही आपका मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु इंटू सौ। मानसिक आयु 15 दी है, वास्तविक आयु 12 दी है इंटू सौ। अगर दोस्तों तीन से कट करेंगे तो ये पांच बार कटेगा, ये चार बार कटेगा, चार से इसको कट करेंगे तो ये पच्चीस बार, पच्चीस इंटू पांच एक सौ पच्चीस। तो आपका यहां पे ऑप्शन तीन नंबर है जो सही होगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस की ओर। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, बाल अभिबोधन परीक्षण, बहुत नाम, बहुत सारे साथी है जो साइकोलॉजी की तैयारी करते हैं, लेकिन ऐसे नाम लेकर आ रहा हूं जो पहली बार सुन रहे हो आप, ध्यान से देखो। बाल अभिबोधन परीक्षण किस मनोवैज्ञानिक ने निर्मित किया था? टर्मन व मेरीज ने, अर्नेस्ट क्रिश ने, जॉन लॉक ने, विलियम्स टाउन ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पैंतीस नंबर, जल्दी से कमेंट कर दो। बाल अभिबोधन परीक्षण है वो किस मनोवैज्ञानिक ने निर्मित किया था? अर्नेस्ट क्रिश ने दोस्तों। ऑप्शन दो सही रहेगा। चलते हैं छत्तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बुद्धि परीक्षण हेतु बिने साइमन द्वारा प्रथम बार निर्मित 1905 में बिने साइमन मापनी में कुल कितने प्रश्नों का निर्माण किया गया था? वापस रिपीट क्वेश्चन है दोस्तों। 30 प्रश्न थे, 27 प्रश्न थे, चौपन प्रश्न से एक सौ उनतीस प्रश्न थे। रिपीट हो रहा है आज ही की क्विज में ये क्वेश्चन। कुछ इसको अलग से घुमा दिया, उसको थोड़ा अलग घुमाया गया था। तो बता दो बीने साइमन जो मापनी थी दो उन्नीस सौ पांच में जारी हुई थी, उसमें कुल कितने प्रश्न थे? कितने प्रश्न थे दोस्तों? तीस परसेंट। आपका ऑप्शन एक नंबर सही रहेगा, तीस परसेंट उसके अंदर कुल थे दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस की ओर। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, इंद्रिय ज्ञान द्वारा बुद्धि की व्याख्या सर्वप्रथम अठारह सौ उनासी में किसने की थी? दोस्तों एक बात और बता दूं, कुछ नए साथी आए हैं तो बोलेंगे कि सर आपकी क्विज में रिपीट क्वेश्चन होते हैं। तो दोस्तों मेरी कोई सी भी क्विज उठा लेना, आपको तीन चार पांच क्वेश्चन हर क्विज के अंदर रिपीट मिलेंगे। ऐसे क्वेश्चन मैं इसलिए रिपीट करता हूं दोस्तों जिससे आपकी जो तैयारी है उसका आपको अपने आप पता चल जाए कि आप अपना आंसर राइट करते हो या गलत करते हो। तो दोस्तों अगर मेरे क्वेश्चन आपको पसंद आ रहे, मेरा तरीका अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ में अपने मित्रों के पास शेयर कर देना। और जो फेसबुक मित्र है उनको भी पसंद आ रहे हैं और इसी प्रकार के वीडियो देखना चाहते हैं तो फेसबुक साथी ऊपर देखिए वीडियो के लिंक मिलेगी आपको, उस लिंक पर क्लिक कीजिए और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अधिक से अधिक मित्रों से ये कहना चाहता हूं कि यूट्यूब पे आई जाइए, बहुत क्विज मिलती रहेगी दोस्तों। सैंतीस नंबर क्वेश्चन, इंद्रिय ज्ञान द्वारा बुद्धि की व्याख्या सर्वप्रथम अठारह सौ उनासी में किसने की थी? अल्फ्रेड बिनेट ने, थियो, थियोडोर साइमन ने, विलियम वुंट ने, स्पीयरमैन ने। तो किसने की थी दोस्तों? विलियम वुंट ने की थी। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस की ओर। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, साइकोलॉजिस्ट टर्मन के बुद्धि संबंधी विचार है। जो टर्मन है उनके बुद्धि संबंधी विचार इनमें से है, बताना है आपको। पहला है अमूर्त अमूर्त वस्तुओं के संबंध में चिंतन की योग्यता। दूसरा है सीखना या अनुभव का लाभ उठाने की योग्यता, अधिगम की योग्यता, सामान्य योग्यता एवं विशेष योग्यता का समन्वय।
तो जो साइकोलॉजिस्ट थे टर्मन, उनके बुद्धि संबंधी विचार इनमें से कौन से हैं वो आपको बताना है। तो सही रहेगा आपका अमूर्त वस्तुओं के संबंध में चिंतन की योग्यता, ये थे टर्मन के बुद्धि से संबंधी विचार। ध्यान से देख लो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसमें ऐसा भी पूछा जा सकता है कि अमूर्त वस्तुओं के संबंध में चिंतन की योग्यता ही बुद्धि है, यह किसका विचार था? तो किसका था? टर्मन का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचालीस की ओर। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, यंत्रों एवं मशीनों से संबंधित कार्यों में दक्षता एवं रुचि कौन सी बुद्धि कहलाती है? यंत्रों एवं मशीनों से संबंधित कार्यों में दक्षता या रुचि कौन सी बुद्धि कहलाती है? अमूर्त बुद्धि, मूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि, उपरोक्त सभी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से कमेंट कर दो दोस्तों। तो सही आंसर रहेगा मूर्त बुद्धि। और क्वेश्चन है, इसको ध्यान से पढ़ लेना दोस्तों, ये सेम क्वेश्चन आपको एक एग्जाम में जरूर मिलेगा दोस्तों, आज बोल रहा हूं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की ओर। 40 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। मानसिक आयु, जिसको मेंटल एज भी कहते हैं, की अवधारणा का विकास किस मनोवैज्ञानिक ने किया था? स्टर्न ने, बीने ने, वेस्लर ने, टर्मन ने। तो जो मानसिक आयु की अवधारणा है उसका विकास किसने किया था? किसने किया था दोस्तों? दोस्तों बीने ने नहीं किया था, स्टर्न ने किया था, याद रखना। जो अवधारणा है इसकी, उसका विकास तो सर्वप्रथम स्टर्न ने किया था दोस्तों। ऑप्शन एक नंबर सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस की ओर। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, भावात्मक बुद्धि का परिभाषिक शब्द किस मनोवैज्ञानिक ने दिया? इमोशनल इंटेलिजेंस है, इसका जो पारिभाषिक शब्द है वो किस मनोवैज्ञानिक ने दिया था? डेनियल गोलमैन ने, अल्फ्रेड बीनेट ने, टर्मन ने, गिलफोर्ड ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से कमेंट करके बताओ इकतालीस नंबर का राइट आंसर। बहुत अच्छा दोस्तों, भावात्मक बुद्धि का परिभाषिक शब्द है उस किस मनोवैज्ञानिक ने दिया था? डेनियल गोलमैन ने। एक नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं बयालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। बयालीस नंबर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बहुबुद्धि सिद्धांत के प्रवर्तक है थोरनडाइक है, थर्स्टन है, थॉमसन है, गार्डनर है। बहुबुद्धि सिद्धांत के प्रवर्तक है कौन है दोस्तों? बयालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से कमेंट करके बता दो। और जिन फेसबुक साथियों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप वीडियो है इसके ऊपर देखिए, यहां पे आपको लिंक मिल जाएगी, इस लिंक पे जाइए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और जो भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं वो लाइक और शेयर जरूर कर दें। ये सभी से कहना है कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आपका बहुबुद्धि सिद्धांत है उसके प्रवर्तक है गार्डनर, ऑप्शन चार सही रहेगा। चलते हैं तैंतालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रवर्तक थोरनडाइक ने विशिष्ट योग्यता की संख्या कितनी बताई है? तीन बताई है, चार बताई है, पांच बताई है या छह बताई है? बहुकारक सिद्धांत के प्रवर्तक थे थोरनडाइक। तो थोरनडाइक ने विशिष्ट योग्यताओं की संख्या कितनी बताई? तो कितनी बताई थी दोस्तों? जल्दी से कमेंट करके बताओ तैंतालीस नंबर क्वेश्चन का। बहुत अच्छा दोस्तों, विशिष्ट योग्यताओं की जो संख्या बताई थी वो कितनी बताई थी? छह बताई थी। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस और आज का हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन। चित्रांकन, चित्रपूर्ति व वेस्लर वैल्यू परीक्षण किस बुद्धि परीक्षण के अंतर्गत जाने जाते हैं? ध्यान से देख लो क्वेश्चन को। ऑप्शन है व्यक्तिगत शाब्दिक बुद्धि परीक्षण, व्यक्तिगत अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण, शाब्दिक सामूहिक बुद्धि परीक्षण, अशाब्दिक सामूहिक बुद्धि परीक्षण। चित्रांकन, चित्रपूर्ति, वेस्लर वैल्यू परीक्षण किस बुद्धि परीक्षण के अंतर्गत जाने जाते हैं? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दो, व्यक्तिगत अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण के अंतर्गत जाने जाते हैं। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो बहुत ही आपको वहां पर कंफ्यूजन पैदा करते हैं, तो ध्यान से पढ़ लेना इन ऐसे क्वेश्चनों को दोस्तों। चलते हैं आज के हमारे अंतिम क्वेश्चन की ओर दोस्तों। अंतिम क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों। गिलफोर्ड ने कौन सा बुद्धि सिद्धांत दिया? सक्रिय उत्पाद सिद्धांत, त्रिआयामी सिद्धांत, प्रज्ञा संरचना सिद्धांत, उपरोक्त सभी। तो गिलफोर्ड ने इनमें से कौन सा सिद्धांत दिया था दोस्तों? कमेंट करके बताओ क्वेश्चन नंबर 45 का। और इससे पहले जिन मित्रों ने वीडियो को पसंद किया है और लाइक नहीं किया अभी, तो पसंद आ रहा है तो लाइक तो कर दो दोस्तों, और अपने सभी मित्रों के पास शेयर करने का प्रयास करो। और जो भी साथी यूट्यूब पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और जो साथी फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं उनको वीडियो के ऊपर लिंक मिल जाएगी, तो वहां से जाओ और सब्सक्राइब जरूर करो। सभी साथी किसी भी प्रकार की शिक्षक भर्तियों की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको मनोविज्ञान बहुत अच्छे ढंग से क्वेश्चनों के माध्यम से कंप्लीट करवाई जाएगी। क्वेश्चन 45 राइट ऑप्शन ऑप्शन द रहेगा, चार नंबर उपरोक्त सभी। संक्रिया उत्पाद सिद्धांत, त्रिआयामी सिद्धांत, प्रज्ञा संरचना सिद्धांत, ये गिलफोर्ड के बुद्धि सिद्धांत है दोस्तों। तो ये थे हमारे 45 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आशा रखता हूं बहुत पसंद आए होंगे और आशा रखता हूं बहुत शेयर और लाइक करोगे। आप सभी को मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी प्रकार के क्वेश्चनों के साथ दोस्तों।